हेलो भीवर्स कैसे आप सब बहुत दिन बाद मैं रेशीपी लेके आये हूँ जन्मस्ट में special रेशीपी है आटे की पंजरी ये मेरे केसब को बहुत पसंद है और मुझे भी देख सकते हैं मैंने अपने केसब को भोग लगाया है आटे की पंजरी ये बहुती टेस्टी होता ह और बहुत यासनी से बन जाता है चले स्टार्ट करते हैं इसमें हम मखाना यूस करेंगे मखाना जरूर यूस करें पंजीरी में बहुत अच्छा लगता है आज मैं आटे की पंजीरी की रेसिपिया आपको सेयर करूंगे इसमें मखाना बहुत याच्छा लगता है पहले हम या बीना घी डालके हम भून रहे हैं एकडम लो फृले में अच्छे से इसको भूनना है कि मखहना जो है एकडम भून चुका है अब उसको उठा के हम साइड में रखेंगे अब कड़ाई में हम घी एट कर रहे हैं इसमें थोड़ा सा किस्मिस और काजू हम फ्राइ करेंगे आप अपने पसंद से इसमें पेस्ता भी एट कर सकते हैं कोई भी ड्राइपूर्स जो आपको पसंद है और आप एट कर सकते हैं इसे भी हम थोड़ी देते की भूनेंगे, ये भी भून चुका है, इसको भी हम उठा के साइड में रख रहे हैं, अब थोड़ा सा घी हम फिर से अट करेंगे हैं, इसमें हम एक कप आट हम आट करें, आप जितने कुवाझ टिटी में बनाना चाहेंगे, उसी सब से आप कम यह ज़्यादा कर सकते हैं इसको अच्छे से भूनना है एकदम जब ब्राउन हो जाएगा तब तक भूनना है आपको एकदम मीडियम फ्लेम में भूनना है नहीं तो ये जल जाएगा दिखिए हलका हलका ब्राउन होने लगा है इसमें अब जो हमने माखाना और काजू की इसमें भून के रखा था वो हम एट करेंगे फिर से इन सब को आपस में मिला देंगे इसके बाद हम सुगार पाउडर एट करेंगे आपको जितना मीठा पसंद है उससे सब से आप सुगार का पाउडर कम यह जादा कर सकते हैं मेरी रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज लाइक सेयर कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब प्लीज करें अब यह उठा के भगवान को भोग लगाए एक दम रेडी है हम उठा रहे हैं अब इसमें हम एक तुलसी के पत्ता एट करेंगे फिर भगवान को भोग लगाएंगे हैपी जन्मास टिमी फिर से मिलेंगे बाई बाई